गर्मियों का मौसम है और इस मौसम में दही और उससे बनने वाली चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आज हम बनाएंगे grape का raita, जो कि बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी लगता है। और दोपहर के लंच के साथ में अगर आप इसको ऐड कर देंगे तो खाने का जो मज़ा है वो और भी बढ़ जाएगा। और सिर्फ पाँच मिनट में बन जाता है। कोई भी इसे फटाफट से बना सकता है, चाहे उसको खाना बनाना आता हो या नहीं आता हो। तो चलिए फिर आज के इस ठंडे ठंडे और मीठे grape के raita यानी अंगूर के रायते की रेसिपी की शुरुआत करते हैं।
मेरे चैनल ARTH KITCHEN को सब्सक्राइब करें। यम्मी रेसिपीज़ को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने घर का ही जमा हुआ फ्रेश 500 ग्राम जो है दही लिया है। देखें आप कितना थिक यानी कि गाढ़ा है। तो हम इसे हैंड बीटर से अच्छे से बीट कर लेते हैं ताकि इसके अंदर जो है लम्स बिल्कुल भी ना रहें। तो अगर आपको मेरी दही जमाने की रेसिपी चाहिए तो उसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों में डाल दिया है, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो अब आप देखें कि इस तरह से बीट करने से हमारे जो दही का टेक्सचर है वो कितना स्मूथ हो गया है। तो अब यहाँ पर हमने इसके अंदर वन फोर्थ cup चीनी डाल दी है। मैं यहाँ पर थोड़ा मीठा खाना कम पसंद करती हूँ। उसके बाद यहाँ पर हमने आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है। और उसके बाद यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच गुनगुने दूध के अंदर कुछ केसर के स्ट्रैंड्स को भिगा के रख दिया था। ये इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे स्किप करके भी बना सकते हैं। तो इन सभी को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो इस तरह से हमारा जो दही है वो एकदम उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी और चीनी भी इसके अंदर आसानी से मेल्ट हो जाएगी। तो अब आप देखिए कि ये सभी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर हमने grape लिए हैं। तो grape यहाँ पर मुझे थोड़े ज़्यादा पसंद है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी को अपने पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो लीजिए तैयार है हमारा ठंडा ठंडा और मीठा grape का raita. यहाँ पर हमने ठंडे दही का यूज़ किया है। अगर आप ठंडे दही का यूज़ नहीं करते हैं तो उसे फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख दें। तो दोपहर के लंच के समय आप इसे बना करके ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार लगता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो आप भी अपने घर पर इस grape के रायते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी आज की ये रेसिपी कैसी लगी, ताकि हम इससे और भी ज़्यादा मोटिवेट हो सकें और ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपीज़ आपके साथ शेयर कर सकें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लें। तो बने रहिए इसी तरह की और नई यमी रेसिपी के साथ।